फ्रेंड्स, इस वीडियो का थीम है Self Acceptance. मैंने एक मूवी देखी अभी बाला, एंड इस मूवी में भी यह थीम बहुत प्रीडोमिनेंट थी कि आयुष्मान खुराना जो अपने टाइम में स्कूल में शाहरुख खान जैसा था विथ लॉन्ग फ्लोइंग हेयर, अचानक ही लॉस्ट his hairs, वो गंजा हो गया। एंड फिर उसका टोटल स्टोरी था कि शादी के लिए कैसे भटक रहा था एंड उसकी शादी हुई कैसी लड़की से जो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाई विथ उसका गंजापन, और उसने डाइवोर्स के लिए फाइल कर दिया। एंड इवेंचुअली उसकी जो स्कूल की बैचमेट थी जो डार्क कंप्लेक्शन थी, उसने उसके लिए हाँ भरा। एंड ये भी पूरी मूवी में as a salesman of fairness creams काम करता है। सो वुमेन के इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो कि वो डार्क कंप्लेक्शन है, उनकी शादी नहीं होगी, उसको कैपिटलाइज करके ये लोग अपना बिजनेस करते हैं। एंड इवेंचुअली वो रियलाइज करता है कि नहीं, फेयरनेस क्रीम क्यों खरीदनी है, हम जैसे हैं वैसे ही अच्छे क्यों नहीं है। सो, हमारी पूरी लाइफ हम इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्सेस के साथ जीते हैं, चाहे external कि मेरा कंप्लेक्शन डार्क है, I am not fair, मैं गोरा नहीं हूं या गोरी नहीं हूं, मेरे लुक्स उतने अच्छे नहीं है, मेरी हाइट उतनी अच्छी नहीं है। इमेजिन किसी जमाना में Amitabh Bachchan was the benchmark कि हाँ हीरो उतना लंबा होना चाहिए, एंड then आया सलमान खान, आमिर खान का जमाना जहां पे हाइट अचानक इतनी कम हो गई। एंड uh, क्या कोई बोलता कि मेरी हाइट अच्छी नहीं है और वो क्या बॉलीवुड में इतना बड़ा सक्सेस बन सकता था? प्लस ये हो गई external, बेसिकली हमारी फिजिकल existence के साथ बहुत सारा हमारा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्सेस होता है हमारी performance के साथ कि मैं यू पी एस सी क्रैक नहीं कर पाया, मैं CA क्रैक नहीं कर पाया, मैंने अपनी आर्टिकलशिप स्मॉल फर्म से कर रहा हूं, MBA में मेरा प्लेसमेंट नहीं लग पाया, मेरे फ्रेंड्स मेरे से ज्यादा कमाते हैं, या मेरे फ्रेंड्स ही नहीं है। सो, मैं इतना सीधा सरल हूं कि आज की दुनियादारी में मेरे फ्रेंड्स ही नहीं है, तो ट्रू फ्रेंड्स तो मिलेंगे नहीं, और वो फेक फ्रेंड्स है, वो चाहते हैं कि मैं वो स्टाइल में ब्रांडेड क्लोथ्स पहनूं, उनके साथ रेस्टोरेंट्स और हुक्का पार्लर्स में जाऊं, एंड मैं ऐसा नहीं कर सकता because वो मेरा इनेट नेचर नहीं है। हम अपने आप को बदलना चाहते हैं। वाई? Because externally हमें वो टिक मार्क नहीं मिल रहा है, हमें एंडोर्समेंट नहीं मिला, और हमको लगता है कि अगर मेरे आसपास के लोग मेरे को सर्टिफाई नहीं कर रहे टू बी गुड तो ये क्या जिंदगी। बट एक क्वेश्चन बहुत क्लियर है ना यहाँ पे कि सामने वाला अगर मेरी लाइफ में टिक मार्क लगाएगा, मुझे एक थम्स अप देगा जैसे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देता है, क्या तभी मैं अपने बारे में अच्छा फील कर सकता हूँ? एंड इमेजिन कितना डिफिकल्ट ये सिचुएशन होगा। आज वो अचानक उठा और बोला अनुराग तुम अच्छे हो, वाह, कल वो उठा और बोला अनुराग तुम उतने अच्छे नहीं हो, you are such a crook, and मैं बहुत सैड हो गया। तो इसका मतलब मेरी हैप्पीनेस किसी और के विम्स एंड फैंसीज के साथ फ्लक्चुएट कर रही है, something like a stock market. और वो फिकल माइंडेड है, वो पर्सन ऐसा है कि उसको खुद कोई बुद्धि नहीं है, बहुत शैलो। अरे वाह तो बहुत अच्छी शर्ट पहने हो, अरे भाई शर्ट अच्छी है ना, मैं तो वही का वही हूँ। बट नो, हम उस external टिक मार्क के चक्कर में अपना पूरा जिंदगी बिता देते हैं। वो एक मृग तृष्णा है, it is so fleeting in nature. एक अचीवमेंट हुआ, इमीडिएटली थम्स अप आएगा, हफ्ता भर बाद सब भूल जाएंगे। ट्रस्ट मी, हमारे आसपास के लोगों को हमारी उतनी भी फिक्र नहीं है जितना हमें लगता है। एंड आप इमेजिन करके देखिए, आप अगर मान लीजिए एक दिन मर जाएंगे, you can just imagine कि ये वर्ल्ड मर गया, आपके नियर एंड डियर वंस को छोड़ के पूरी दुनिया में आसपास किसको फर्क पड़ता है? क्या दुनिया लोग जीना छोड़ देंगे? क्या लोग हंसना छोड़ देंगे आपके वजह से? जब ऐसा नहीं होगा तो क्यों उनके ऊपर इतना निर्भर करते हो? Why I am saying you is because अगर मैं उस external endorsement के ऊपर डिपेंड करता हूं तो मैं फॉर एग्जाम्पल अगर मैं वॉल्ट डिज्नी होता और एक कार्टूनिस्ट होता और मुझे कहा जाता कि तुम्हारे अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है कार्टूनिंग का, तो मैं क्या वॉल्ट डिज्नी बन पाता? क्या मैं जेके रोलिंग बन पाता जिसे कहा गया था कि अरे तुम्हारी बुक्स तो यूजलेस है? एंड मैंने फिर हैरी पॉटर की सीरीज करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इन टर्म्स ऑफ कि एक ऑथर कितना कमा सकता है। या अमिताभ बच्चन को कहा गया था कि भाई you are not good enough, your voice is not good enough. अगर हम external validation के ऊपर सिर्फ तलाश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि भाई मैं वो नहीं कर सकता। प्लस आप एक ऑफिस में एनवायरनमेंट में काम करते हैं जहां no one is getting paid to make you feel happy. सब अपनी रोटियां सेक रहे हैं, सबको अपना घर खर्चा चलाना है, सब वहां पे सैलरी कमाने के लिए आए हैं। आप लोग ऑफिस में भी external validation खोजते हैं कि अरे मेरे आसपास के कलीग्स मुझे अप्रिशिएट करें। वो नीड फॉर अप्रिसिएशन, वो भूख जो है वो इतनी गंदी है क्योंकि वो आपके इंटरनल सिस्टम को खा जाती है कि अरे मेरे आसपास के लोग मेरे बारे में कैसा सोच रहे हैं। मैं उस चीज के लिए अपनी लाइफ को टोटली बदल देता हूं एज कंपेयर टू what मेरा रियल सेंस था। प्लीज ऐसा मत करिए, because आप अपने करियर में भी ग्रो नहीं कर पाएंगे और आप एक्सटर्नली अगर वैलिडेशन के ऊपर डिपेंड करेंगे तब खुश भी अंदर नहीं हो पाएंगे। Because क्या लोगों का क्या उनको टिकमनी पास करनी है। वो एक शादी में जाएंगे, बीस लाख रुपया खर्चा हो गया लड़की के बाप का, वो वहां पे जाके यही बोल देंगे कि बेसन के चिल्ले में नमक ज्यादा था, अरे यार मजा नहीं आया। उसका क्या जाता है भाई, यहाँ तो पूरी उसकी जिंदगी की कमाई लुट गई। मैं वीडियो बनाता हूँ, इतनी मेहनत करता हूँ, हाइपोथेटिकली थोड़ी बहुत तो करता ही हूँ। लोग बोलेंगे सर बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, एच डी में बनाइए टू थाउजेंड पिक्सल्स के साथ, कुछ एनिमेशन डालिए। हम यूथ है, हम सुपरफिशियल चीज को ज्यादा महत्व देते हैं as compare to the content.
मैं कर सकता हूं, मैं इसका एक ही उपाय हो सकता है कि मैं YouTube का चैनल ये बंद कर दूं, बट मैं नहीं करूंगा। Why? Because मुझे लगता है कि जिसको कंटेंट अच्छा लगता है, सब्सटेंस ओवर फॉर्म जो अकाउंटिंग में कहते हैं, वो क्यों नहीं हो सकता। तो friends, you don't need to change for anyone. किसी को भी इतना सा फर्क नहीं पड़ता आपकी जिंदगी से, सच बता रहा हूं। आप उनकी लाइफ से विड्रॉ कर लीजिए, निन्यानवे परसेंट पीपल कभी भी पलट के आपको नहीं पूछेंगे अरे क्या हुआ तेरे को। आप अपने ऑफिस कलीग्स के साथ, आप हफ्ते भर ऑफिस मत जाइए, that's the true test ना। कितने लोग आपको वापस फोन करते हैं अरे क्या हुआ तेरे को। You will find कि not many will really care unless जो आपका क्लोज एक ग्रुप है वो। सो, उस क्लोज ग्रुप पे अपने नियर एंड डियर वंस पे फोकस करिए ना, instead of the larger masses, because masses के साथ एक हिस्टीरिया है, बैंडवैगन इफेक्ट है। कुछ अगर चल रहा है तो सब उस पर भागेंगे, जो नहीं चल रहा है खत्म। और ये चीज देखिए, स्टार्टिंग फेज में, स्ट्रगलिंग फेज में, मान लीजिए आप कोचिंग कर रहे हैं एंड आपको शुरुआत में उतने स्टूडेंट्स नहीं मिले, जब तक आपके अंदर वो इनर बिलीफ नहीं होगा कि मैं अच्छा हूं, मेरा कंटेंट औरों से अच्छा है या एटलीस्ट उतना अच्छा तो है जितना और पढ़ा रहे हैं। जब वो दो स्टूडेंट चार स्टूडेंट के साथ आप पढ़ा रहे हो, अगर वो बिलीफ नहीं रहेगा तो आप डिमोटिवेट होके छोड़ दोगे, बट इवेंचुअली हजार स्टूडेंट भी वैसे ही लोग को पढ़ाते हैं, राइट। तो पॉइंट यही है कि you need to be persistent in that thing. कोई भी स्टार्टअप, कोई भी नया एंडेवर, तो external validation के ऊपर आप अगर बिलीव करेंगे तो आपको वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम होने वाला है। तो फ्रेंड्स, इसी चीज के लिए please you don't need to change for anyone, love yourself as you are. जैसे विपासना मेडिटेशन में होता है ना, मैंने बहुत सारी टाइप्स ऑफ मेडिटेशन ट्राई की हुई है, सुदर्शन क्रिया एंड ईशा योगा वाली शांभवी महामुद्रा। मेरे को सबसे सही लगता है मिनी आनापाना। उसमें बोलता है आपको सांस की पेस को ऑल्टर ही नहीं करना है, जैसा है वैसा है, लंबा है तो लंबा है, छोटा है तो छोटा है, बस अपने सांस को समझो, महसूस करो। It is so wonderful and it is so relaxing, because कहीं कोई बोलता है फास्ट, स्लो स्लो स्लो, कभी कोई बोलता है हाँ अनुलोम विलोम करो, अनुलोम विलोम करो, वहां बोलता है नहीं भाई आपकी सांस को कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, जैसी आपकी सांस चल रही है वही सही है आपके लिए, बस उसको ध्यान करिए, उसे समझिए और अप्रिशिएट करिए। तो यही है, मतलब आप ये भी ट्राई करके देख लीजिए, दस मिनट का मिनी आनापाना का सेशन होता है गोयनका जी का, it can change your life. ये क्लियर फिलोसॉफी कि लंबा है तो लंबा है, छोटा है तो छोटा है, जैसा है मेरा सांस है भाई, अब उसका पेस को मैं क्यों चेंज करूं, फंडा है बट वंडरफुल। अगर आप इस चीज को ड्रॉ करके अपनी रियल लाइफ में अप्लाई करेंगे, आप देखेंगे आप ज्यादा रिस्क ले सकते हैं, आप ज्यादा नए सिस्टम्स एंड प्रोसेसेस के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, नए करियर एवेन्यूज को ट्राई कर सकते हैं एंड सक्सेस आपका होगा। So thank you so much for watching this video, all the best, bye bye.